हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है आपके अपनी क्लास में। आज देखिए हम रोज़ की तरह फिर एक नया टॉपिक लेकर आए हैं और हमने आपसे कहा था कि जब एग्ज़ाम की बात होती है तो आप जब भी हमें याद करेंगे आपको हम सामने रहेंगे और आपके लिए जो भी हो सकेगा वो पूरी कोशिश करेंगे। उसी दम से, उसी पूरी कोशिश के साथ आज फिर आपके लिए हम लेकर आए हैं ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो आपके BHU, Allahabad university exam और आपके जो भी एग्ज़ाम होने हैं अभी हाल में, उनमें फिजिक्स डिपार्टमेंट से जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हमसे हो सकती हैं टेंथ, एलेवेंथ, ट्वेल्थ के स्टैंडर्ड में, वो सब आपके लिए हम लेकर आए हैं। उसमें से आपको हम दो टॉपिक आज लेके चलेंगे, आप पूरा वीडियो देखिएगा। अब आप ही के साथ से आपको दिख रहा होगा कि आप लोगों ने अपना अपना महत्वपूर्ण समय हमें दिया और वन मंथ के अकॉर्डिंग होते हुए हम लोग वन के करीब हैं और यही कुछ चीज़ें हैं जो आपको हमसे और हमें आपसे जोड़ती हैं। अब देखिए हम एग्ज़ाम लेके आपको देखते हुए BHU 2020 में जो आपका एग्ज़ाम होना है 10 सितंबर को, चूँकि समय आपके पास अभी कम बचा है, अब समय इतना नहीं है आपके पास कि आप आराम से रिवाइज़ कर सकें और या बहुत लंबा टाइम है कि आप आराम से ग्रो अप कर सकें, इसलिए आपको हम एक दिन में दो टॉपिक पढ़ाएंगे। दो टॉपिक, एक फर्स्ट पेपर का और एक ट्वेल्थ के सेकंड पेपर का। चूँकि यही टॉपिक आपके एग्जाम में आने हैं, क्योंकि एग्जाम आफ्टर ट्वेल्थ होता है, तो जो बच्चे ट्वेल्थ में ठीक से ना पढ़ पाए हों या जिनका कोरोना की वजह से लॉस हो गया हो, वो लोग यहाँ को ज्वाइन करें और उनको देखिए मैं कुछ दिन के अंदर कितनी ज़्यादा टॉपिक में आपकी हेल्प कराता हूँ। ठीक है, देखिए मैं आपको दो टॉपिक लेके चलूँगा, एक फर्स्ट पेपर का और एक सेकंड पेपर का। ठीक, फर्स्ट पेपर टॉपिक हम लोग लेके चलेंगे कौन सा पढ़ा होगा आपने, सर्कुलर मोशन, वृत्तीय गति, बहुत बढ़िया टॉपिक है, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। और सेकंड हम लेके चलेंगे आपके लिए न्यूक्लियर फिजिक्स, नाभिकीय भौतिकी। तो पहले हम कौन टॉपिक लेके चलते हैं बेटा आपके लिए, सेकंड पेपर का लेके चले न्यूक्लियर फिजिक्स, बहुत अच्छा टॉपिक है न्यूक्लियर फिजिक्स। देखिए नाभिकीय भौतिकी के पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट आपको फॉर्मूले बता दें, जिससे कि जब न्यूमेरिकल बताएंगे तो अगर आपको फॉर्मूले पहले से आ जाएंगे तो आपको न्यूमेरिकल समझने में आसान रहेगा। देखिए ध्यान दीजिएगा, पहला फॉर्मूला इंपॉर्टेंट फॉर्मूले, ठीक है, इंपॉर्टेंट फॉर्मूले। देखिए फॉर्मूले कौन से, पहला आपका सबसे पहला फॉर्मूला आपका आता है, आपने पढ़ा भी होगा, ध्यान हो कि जो त्रिज्या होती है वो उसके जो अणुभार होता है अणु का, वो उसके वो घात की वन बाई थ्री यानी घनमूल होती है। तो फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा four by three pi r cube is proportional to A according theory. Four by three pi constant हो गया, तो एक फॉर्मूला आता है r cube is proportional to A, तो आएगा r is equal to R naught A की पावर वन बाई थ्री। तो इससे एक फॉर्मूला निकलता है बेटा R one upon R two बराबर A one upon A two का whole power one by three.
ये फॉर्मूला हम ये डायरेक्ट फॉर्मूला लिख सकते थे, पर हमने पूरा आपको क्यों बताया बेटा कि आपको इसका कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए कि फॉर्मूला निकलता किससे है, यानी आर वन are to क्या है, त्रिज्याएं हैं परमाणु की, और ए वन ए टू क्या है, उनके अणुभार हैं। अभी सवाल लगवाएंगे तो समझ में आ जाएगा। पहला फॉर्मूला मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक। सेकंड आपका फॉर्मूला इसी में आता है बेटा, पढ़ा होगा आपने, तीन स्थितियां होती हैं, एक होती अर्धायु काल के लिए, एक होती औसत आयु के लिए, और एक होता है तुम्हारा विघटन स्थिरांक, पढ़ा होगा आपने। तो दो के तीन फॉर्मूले हैं। पहला आपका आता है सबसे पहले छह नियतांक, छोटा फॉर्मूला है पर इससे सवाल एग्जाम में ऐसा कोई कंपटीशन एग्जाम नहीं है जिस ईयर में ना आया हो। छह नियतांक का फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा, lambda equal to zero point six nine three कहीं वन कर देते हैं, अपॉन में क्या आता है टी हाफ, टी हाफ क्या है अर्ध आयु, ध्यान रखिएगा हाफ। दूसरा फॉर्मूला इसे मिलता है बेटा आपको, पढ़ा होगा आपने शेष मात्रा के पदों में, शेष मात्रा, बहुत सवाल इसके आपको मिलते हैं, एक सवाल दो सवाल इसके हर साल एग्जाम में आते हैं, ज़्यादा भी आ जाते हैं। ट्वेल्थ में भी इंपॉर्टेंट था तो आफ्टर ट्वेल्थ भी इंपॉर्टेंट है। शेष मात्रा का फॉर्मूला होता है एन बराबर N zero one by two की पावर एन, यहाँ एन क्या है मालूम, स्मॉल एन, अर्ध आयु कालों की संख्या, ध्यान दीजिएगा अर्ध आयु कालों की संख्या, ठीक। और एन जीरो क्या है, मूल मात्रा, एन जीरो क्या है, मूल मात्रा, मूल मतलब जितनी पहले थी, इसको आप प्रारंभिक मात्रा भी कह सकते हैं, कह सकते हैं ना, प्रारंभिक मतलब मूल, जितना पहले था विघटित होने के पहले। एन हमने लिखी दिया शेष मात्रा। तीसरा मामला आपको ऐसे बनता है बेटा, जब अर्ध आयु कालों की संख्या निकालते हैं तो अर्ध आयु, ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूले बता रहा हूँ बेटा मैं आपको, ठीक है, इससे आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। ये आपका सेकंड पेपर का है, किसका है बेटा, सेकंड पेपर का। इसका खंड का नाम क्या है, न्यूक्लियर फिजिक्स, ध्यान रखिएगा न्यूक्लियर फिजिक्स, न्यूक्लियर फिजिक्स मतलब नाभिकीय भौतिकी का खंड है। अब देखिए अर्धायु कालों संख्या का फॉर्मूला होता है एन बराबर बेटा capital T upon T half. Capital T क्या जानते हो, संपूर्ण समय, संपूर्ण समय का मतलब ये होता है पूर्ण अवधि, ठीक, पूर्ण अवधि। तो ये देखिए आपके तीन फॉर्मूले ये हुए, एक फॉर्मूला ये हुआ, चार फॉर्मूले हो गए, और इसी को मिलाकर जो यूज होता है सवालों में उन्हीं के क्वेश्चन आपके ज़्यादा बनते हैं, जो मैं आपको आज लगवाऊंगा, ठीक, इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स। अब देखिए अगर आपको फॉर्मूले क्लियर हो गए तो मैं न्यूमेरिकल पे चलता हूँ, कॉन्सेप्ट बेस पे। जैसे आपने पहला क्वेश्चन लिया, ध्यान दीजिएगा, और ऐसे सवाल आपके बेटा हैं जो एग्जामिनेशन में कई बार बोर्ड में पूछे गए हैं अकॉर्डिंग टू थ्योरी, बस आप कॉन्सेप्ट समझिएगा सवाल का। देखिए पहला क्वेश्चन आपका दिया है बेटा, सबसे पहला सवाल आपको दिया है, और अकॉर्डिंग थ्योरी के हम चलेंगे तो ज़्यादा समझ में आपको कॉन्सेप्ट आएगा। देखिए पहला क्वेश्चन आपको दिया बेटा, ध्यान दीजिएगा, सवाल मैं पढ़ देता हूं आपके सामने। क्वेश्चन कह रहा है दो नाभिकों के द्रव्यमान संख्याओं का अनुपात। द्रव्यमान संख्याएं क्या बताया था आपको, ए दो है तो क्या हुआ A one upon A two का मान क्या दिया क्वेश्चन बेटा आपको, एक अनुपात आठ। ओके लिख लिया एक अनुपात आठ। फिर कह रहा है उनकी नाभिकीय त्रिज्याओं का क्या अनुपात होगा। त्रिज्याओं का अनुपात, पहला फॉर्मूला देखिए क्या पूछा उसने आपसे, R one upon R two equal to question mark what, R one upon R two बराबर क्या आ गया वाट। अब देखो इसको सॉल्व करेंगे बेटा, देखिए आप, तो फॉर्मूला क्या बनेगा, सिंपल देखिए R is proportional to A की whole power one by three. तो फॉर्मूला कन्वर्ट करिए दो चीज़ों के लिए, दो अणु है ना, दो त्रिज्याएं, दो अणुभार, तो क्या आएगा A one upon A two की whole power one by three. No problem, मान रख दीजिए, तो वन बाई एट इक्वल का whole power one by three, one by eight का whole one by three. One by eight को जानते हो क्या लिख सकते हैं बेटा, क्या लिख सकते हैं सर, थ्री लिख सकते हैं देखिए, और वन बाई थ्री तो पहले स्थायी बेटा, तो क्या थ्री थ्री कट जाएगा, बिल्कुल कट जाएगा सर। तो क्या हुआ देखिए one by two is the answer. बताइए आया कि नहीं, यानी R one is to R two equal to one is to two is the got answer. Get the result. Have any problem? Very important question in first type in that formula. Clear? Next is second question देखिए चलते हैं इसी क्रम में बेटा आपका, वो भी सवाल आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सेकंड आपको सवाल दिया बेटा इसी में, क्वेश्चन आपका दिया है, देखिए बहुत बढ़िया सवाल है आपका बेटा, ये इसी से मैच करता है अकॉर्डिंग थ्योरी के आपके। देखिए सवाल आपका दे रहा है रेडियो एक्टिव, ध्यान दीजिएगा अच्छा क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिव पदार्थ की अर्ध आयु 3.8 दिन है। ओके, जो दिया मान लेते हैं पहले, हमें वैल्यू क्या दी देखिए यहाँ सवाल इसको पुटअप कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर टू है, रेडान की अर्धायु 3.8 दिन है। अर्धायु का संकेत हमने बताया था आपको 3.8 दिन है, दिन है, वर्ष है, घंटे है, समय, सेकंड है, यही दिया होता है। क्योंकि अर्धायु ना, अर्धायु मतलब आयु, आयु मतलब समय। अर्धायु होता क्या है, किसी रेडियोएक्टिव पदार्थ की प्रारंभिक मात्रा का आधा भाग जितने समय में विघटित हो जाता है उसे उसकी अर्धायु कहते हैं। किसी रेडियो पदार्थ की प्रारंभिक मात्रा का मूल मात्रा का आधा भाग जितने समय में विघटित हो जाता है उसे उसकी अर्धायु कहते हैं। औसत आयु क्या होती है, वह समय जिसमें कोई पदार्थ अपनी प्रारंभिक मात्रा का पूर्णता विभाग पूर्णता विभाजित हो जाता है, यानी शेष बचता ही नहीं है, तो क्या होता है औसत आयु। नाम ही समझा, औसत, अर्ध, अर्ध माने आदि। अब क्या कह रहा है देखिए, 9.6 मिलीग्राम रेडान की, कोई बात नहीं, 19 दिनों बाद कितनी रह जाएगी, रह जाएगी मतलब क्या रह जाएगी बताइए। अच्छा रह जाएगी मतलब क्या हुआ, शेष रह जाएगी बेटा। तो क्या हुआ 19 दिनों बाद, तो टी कितना हो गया संपूर्ण समय 19, रह जाएगी मतलब क्या निकालना है, शेष मात्रा।
अभी बताया था बेटा एन को क्या बोलते हैं, ये बोलते हैं शेष मात्रा। अब हमें फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, तो पहले हम एन लगा देंगे, क्यों हमें दोनों चीज़ दी हुई है, तो क्या निकालेंगे, चूंकि चूंकि अर्ध आयु कालों की संख्या बराबर क्या आएगा बेटा, टी बटे टी हाफ, मान रखिए बेटा, तो क्या आएगा, एन बराबर टी कितना दिया देखिए आपका उन्नीस, यहाँ क्या दिया थ्री पॉइंट एट, पॉइंट का टाइम कितना हो जाएगा देखिए कितना हो गया बेटा एक सौ नब्बे, डिवाइड करिए थर्टी एट का, फोर्टी होता तो कितना आता, फाइव टाइम जाता ना, इसमें देखिए टेन कम है तो यहाँ भी कम हो तो फाइव टाइम ये भी जाएगा, तो एन का मान कितना आ गया बेटा फाइव आ गया सर, फाइव आ गया। आप निकाल लीजिए, इसलिए शेष मात्रा का फॉर्मूला लगा देंगे, एन बराबर N zero one by two की पावर क्या आया एन। सॉल्व करिए बेटा, एन बराबर एन जीरो, मूल मात्रा तो दी नहीं हमको, मूल मात्रा शायद दी है क्या क्वेश्चन में, देखिए एक बार जरा, हाँ दिए नाइन पॉइंट सिक्स मिलीग्राम के, ये दिया है बेटा N zero nine point six milligram, change नहीं करते इसमें, तो क्या आएगा नाइन पॉइंट सिक्स हो गया, फिर वन बाई टू की पावर एन कितना दिया है पाँच, तो कितना आया बेटा nine point six upon thirty five, point इसका हटेगा बेटा, तो नीचे क्या हो जाएगा दस, तो कितना आया ninety six upon three fifty. अब क्या ये कटेगा सर, शायद चार से कट जाए, काटिए नहीं कटेगा, दो से काटिए कट जाएगा, दो चौक दो टू फोर या एट, वन कैरी बचा सिक्सटीन हुआ, देखिए देखिए टू फोर या कितना हुआ एट, वन कैरी बचा सिक्सटीन आया एट। यहाँ पे क्या देखिए बचा, टू से डिवाइड करेंगे देखिए आप लोग तो क्या आएगा देखिए यहाँ पे वन बचा, यहाँ वन कैरी यहाँ फिफ्टीन, यहाँ फोर, यहाँ कितना बचा सेवन बचा बेटा, बचा सेवन, यहाँ क्या बचा वन टेन, तो फाइव आया। अब देखिए forty eight upon one seventy five करेंगे तो वन पहाड़ा पढ़ने में कुछ समय हो जाएगा, तो आंसर डायरेक्ट निकाल लेते हैं, उत्तर आ रहा zero point three, zero point three milligram is the answer. बताइए समझ में आया कि नहीं, कितना बढ़िया सवाल था। तो ऐसे क्वेश्चन एक पेपर में हर एग्जाम में आता है, स्पेशली जो अभी हो रहे हैं, दस सितंबर को BHU, बारह सितंबर को आपका एग्जाम लगा है का शायद पॉलिटेक्निक का एग्जाम लगे हैं क्योंकि आगे और कंटिन्यूस, तो जो एग्जाम लॉकडाउन वाले नहीं हो पाए थे बेटा वो एग्जाम आपके हो रहे हैं, तो आप सभी ध्यान रखिए, जितना आप पढ़ लेंगे वो आपके लिए बेनिफिशियल है, जितना आप पढ़ा देंगे वो हमारे लिए <laughs> दोनों लोग एक दूसरे के पूरक हैं। अगला क्वेश्चन देखिए आपको क्या दिया बेटा, इसी टाइप का सवाल आपका है देखिए, और कह रहा है रेडियम के नमूने के टेन पावर सिक्स रेडियो पदार्थ हैं, अर्ध आयु दी है उसकी बीस सेकंड है, दस सेकंड पश्चात कितने नाभिक रह जाएंगे। सेम सवाल, सिमिलरली घर के लिए होमवर्क आप घर में ट्राई करिएगा, लेकिन आप स्क्रीन शॉट इसका ले सकते हैं आप लेना चाहें तो। देखिए अगला क्वेश्चन दिया है, पाँच दिन में रेडियो पदार्थ का बीस प्रतिशत भाग क्षय होता है। अब बताइए बीस प्रतिशत भाग था, वन बाई फाइव बचा, कितना शेष बचेगा, one by five minus one तो फोर बाई फाइव बचेगा। खैर आगे सवाल देखिए, आपको प्रश्न लगवाते हैं, सवाल इसमें दिया है पोलोनियम की अर्धायु 140 दिन है। ओके, अगला क्वेश्चन लेते हैं, स्क्रीन शॉट ले सकते हैं आप लोग, ठीक है। चलिए, आप जितने क्वेश्चंस लगाते जाएंगे उतने आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। ये फिजिक्स का फंडा होता है, फिजिक्स ऐसे नहीं आती, फिजिक्स वैसे आती है, जितनी प्रैक्टिस करेंगे जस्ट लाइक ए मैथ उतनी आपको समझ में आएगी, ठीक। अब देखिए क्वेश्चन कह रहा है रेडियम की अर्धायु 140 दिन है। टोटका लगा लीजिए, ये टोटका नींबू मिर्चा हो गया। <laughs> अर्धायु 140 दिन, दिन दिया हो, घंटे दिया हो, मिनट दिया हो, सेकंड दिया हो, वर्ष दिया हो। पोलोनियम की 16 ग्राम मात्रा है, ओके। एन जीरो कितनी है? 16 ग्राम है, लिख लिया भाई हमने। फिर क्या दिया है? 15 ग्राम का विघटन कितने दो, 15 ग्राम का विघटन, सवाल समझिएगा, 16 ग्राम थी, 15 ग्राम विघटित हो गई, तो शेष कितना बचा? सोचिए, 16 रुपए थे, 15 रुपए खर्च हो गए, तो कितने बचे? 16 रुपए। नहीं भाई, 1 रुपए बचा। तो 15 ग्राम क्या हो, विघटित मात्रा बेटा हो गई। विघटित मात्रा, देखिए बड़े सवाल छांट के लाया हूं मैं आपके लिए, है ना। आपको हर सवाल देखिए नए टाइप का लगेगा, फॉर्मूले वही लगेंगे, पर सवाल का प्रारूप अलग होगा। फिर उसके बाद क्या कह रहा है, 15 ग्राम विघटित होने में कितना समय लग जाएगा। उसने क्या पूछा आपसे? संपूर्ण समय पूछा है बेटा। संपूर्ण समय का फॉर्मूला सर क्या होता है, ये लिखा है, संपूर्ण समय बराबर टी बराबर एन गुणे टी हाफ। टी हाफ तो हमें दिया है पर एन नहीं दिया बेटा, तो पहले क्या निकालेंगे, पहले एन निकालेंगे। सॉल्व करिए फॉर्मूला। फिर वही, चूंकि अर्ध आयु कालों की संख्या आपको पहले फाइंड करनी पड़ेगी। जब संख्या निकालेंगे तो फॉर्मूला क्या लगाएंगे, एन बराबर N zero one by two की पावर एन। पर सर शेष मतलब हमें पता नहीं है, कैसे निकालेंगे इसको हम। देखिए फॉर्मूला सिंपल, आपको अगर मूल मा-, विघटित मात्रा दी हो मान लीजिए, या शेष मात्रा निकालनी हो, तो ध्यान रखिएगा शेष मात्रा निकालने के लिए एक फॉर्मूला ये भी होता है, अगर टोटल मात्रा यानी मूल मात्रा में से विघटित मात्रा को माइनस कर दिया जाए तो अपने आप शेष मात्रा निकल आएगी। तो एन बराबर क्या आया, एन नॉट माइनस विघटित मात्रा क्या है, 15 ग्राम है सर। तो एन इक्वल टू कितना आ गया, 16 माइनस 15 बराबर 1 आया बेटा। देखिए आराम से देखिए, 1 ग्राम। तो क्या बचा देखिए, 1 इक्वल टू यहाँ क्या आया, 16 ग्राम था ना कुल मात्रा, वन बाई टू की पावर एन हो गया। फिर सॉल्व करिए देखो बेटा इसको, तो वन अपॉन सिक्सटीन डिवाइड में इसके आ जाएगा ऐसे करके, है ना। तो यहाँ क्या बचा, वन बाई टू की पावर एन बचा सर। 16 को क्या लिख सकते हैं, टू की पावर फोर लिख सकते हैं सर। तो यहाँ क्या आया, वन बाई टू की पावर एन आ गया। आवाज़ देखते रहिए, जितना आएगा उतना ही जाएगा, क्योंकि एग्जाम में जो पढ़ेगा वही रिजल्ट आएगा। अब यहाँ पे क्या बचा देखिए, तुलना करिए घातों की, sir N equal to four आ गया सर, ये तो आसान हो गया। अब एन का मान निकाल लिया, आपको कैपिटल टी निकालना है, कौन सा फॉर्मूला लगा देंगे, ये लगा देंगे। तो क्या आया, इसलिए संपूर्ण अवधि, संपूर्ण समय, चाहे जो कह लीजिए, एक ही बात है सर, टी बराबर एन गुणे टी हाफ। तो क्या हुआ देखिए, टी बराबर एन कितना निकाला बेटा हम लोगों ने, सर चार निकाला है, गुणे कितना हुआ 140, मल्टीप्लाई करिए 14 4 14 ये कितना होता है सर 56 होता है, 560 दिन आ गया आंसर बेटा। बताइए कोई प्रॉब्लम? क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट है ना? बढ़िया सवाल आपके लिए समझने के लिए, समझ में अच्छे से आ रहे हैं। इसी एक सवाल और लेते हैं, लास्ट क्वेश्चन, इसी टाइप से मैच करता है बेटा, वो भी आपके लिए है क्वेश्चन, और ऐसे क्वेश्चन एग्जामिनेशन पूछे जा रहे हैं कंटिन्यू, बस आपको उसकी प्रैक्टिस थोड़ी सी करनी। सवाल में क्या कह रहा है देखो, क्वेश्चन में आपसे ये कह रहा है बेटा, चार अर्धायु काल, कितना अच्छा सवाल दिया है, चार अर्धायु कालों के पश्चात एक रेडियोएक्टिव पदार्थ का अविघटित भाग रह जाएगा। मैं कितना अच्छा सवाल लेकर आया हूं, अविघटित माने शेष, जो विघटित ना हो, आ रहा है, अविघटित रह जाएगा। देखिए स्क्रीन शॉट उसका ले लीजिए, बहुत बढ़िया सवाल है ये आपके न्यूक्लियर फिजिक्स के नाभिकीय भौतिकी लेकर आया हूं मैं आपके लिए। ओके चलिए अब आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन पे आप जोर दीजिए, सवाल देखिए लगवाने में समय लगता है बेटा, पर उद्देश्य ये नहीं होता कि आप 10 सवाल लगा लें एक वीडियो में, आप 5 सवाल लगाएं और पांचों आपको समझ में आ जाए वो बेटर है। आप 10 लगाएं और 9 आप भूल जाएं, एक तो आता ही नहीं आपको, पूरे खत्म हो गए दसों। तो तात्पर्य हमारा लॉजिक क्या कहता है कि आप जो पढ़ें उसी कंसंट्रेशन से पढ़ें कि आपको क्वेश्चन क्लियर होते जाएं। ये कॉन्सेप्ट है बेटा पढ़ाने का, ठीक है। देखिए, और ये हमारी क्लास का मेन बेसिक पॉइंट है कि पहले समझाओ बाद में कराओ, नहीं एग्जाम में फिर भूल जाओ। <laughs> चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए अगला कह रहा है बेटा आपका सवाल कह रहा है चार अर्धायु कालों के पश्चात, तो एन कितना हो गया चार, ये संख्या होती है अर्धायु कालों की, फिर पदार्थ का कितने भाग अविघटित रह जाएगा, एन क्वेश्चन मार्क बन गया बेटा। अब प्रतिशत ने पूछा है कितने प्रतिशत, तो फॉर्मूला क्या लगाएंगे बेटा आप लोग, एन बराबर लगाएंगे, एन का फॉर्मूला क्या होता है, N by one by two की पावर एन होता है सर। तो एन कहाँ निकाला आपने, एन जीरो कितने प्रतिशत कह रहा है। जब भी सवाल कभी प्रतिशत में बोल दे तो प्रारंभिक मान क्या मान लेते हैं बेटा, 100 मान लेते हैं हमेशा, तो 100 मान लिया आपने, वन बाई टू की पावर कितना हुआ, 4 हुआ, तो 100 अपॉन इंटू वन अपॉन क्या हुआ, 16 हुआ। देखिए 4 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ कितना आएगा 25, यहाँ आया 4, तो 25 अपॉन 4, 4 को डिवाइड करिए 25 में कितनी बार जाएगा, 6.25 इज द आंसर. बताइए आया कि नहीं बेटा। और ये फॉर्मूला होता क्या है, शेष मात्रा का। सर कैसे, ये देखिए लिखा है शेष मात्रा। बताइए क्लियर हुआ, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, समझ में आया अच्छे से। सेकंड पार्ट में हम लोग और अब देख लेते हैं, क्वेश्चन हम लोग लगभग काफ़ी हो गए हैं। अब एक ही नंबर जो सवाल पेपर में ज़्यादा आते हैं आपके, उनके मैं क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस थोड़े बता रहा हूँ, उनको आप ओरल सुन लीजिएगा तो भी आपको काफ़ी कुछ समझ में आ जाएगा अकॉर्डिंग टू आपकी थ्योरी। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, कुछ क्वेश्चन मैं एक दो पढ़ देता हूँ, आप कॉपी निकाल लीजिए जब तक मैं एक मिनट आपको टाइम दे रहा हूँ।
एक मिनट कॉपी निकाल लीजिए आप लोग, समय आपके पास हो तो जल्दी करें। कुछ क्वेश्चन में छोटे दो चार पढ़ रहा हूँ जो मतलब न्यूमेरिकल नहीं बल्कि लॉजिकली सवाल आते हैं, वन लाइन आंसर। हो गया बेटा, गर्म काफ़ी इस समय चल रही है, आप लोग पानी नहीं बरसाइए भाई, बिना पानी कैसे काम चलेगा। देख रहे हैं रुमाल इतनी गिर जाती है, इसको ऐसे करके दबा दें तो पूरी बाल्टी भर जाएगी, लेकिन बाल्टी भर जाएगी तो फिर खाली करना पड़ेगा, इसलिए बाल्टी रखते नहीं। देखिए क्वेश्चन में सुन लीजिए एक दो मिनट, मैं समझ लूँगा बेटा आपका एक दो मिनट का। देखिए इसी टॉपिक के कुछ क्वेश्चन बेटा आपको दिए हैं। सवाल जैसे आपका ये दिया बेटा, सबसे पहले अच्छे से समझिएगा, रेडियो एक्टिव नाभिक, पहला क्वेश्चन लिखिए, अच्छा सवाल है। रेडियो एक्टिव नाभिक से उत्सर्जित होने वाले विद्युत चुम्बकीय विकिरण का नाम क्या है? ऑप्शन में क्वेश्चन पूछा गया कई बार, गामा किरणें। ये क्वेश्चन एयरफोर्स के लिए इंपॉर्टेंट है, एयरफोर्स में भी इस टॉपिक से क्वेश्चन ही आए हैं। फिर दूसरा क्वेश्चन देखिए आपको दिया है बेटा, कारण बताइए, कारण बताइए जब किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ, ध्यान दीजिएगा, से ना केवल अल्फा कण उत्सर्जित होता है या बीटा उत्सर्जित होता है तो उस पर क्या प्रभाव पड़ता है क्रमांक और भार पे। तो आपको पता है जब अल्फा कण निकलता है तो उसके परमाणु क्रमांक में दो कमी होती है, और जब बीटा कण निकलता है तो उसके परमाणु भार में चार अंक की कमी होती है। अगर ये आप भूल गए हो तो मैं आपको कॉन्सेप्ट इसका बता देता हूं बेटा, वो आप नोट कर लीजिए। कॉन्सेप्ट अगर नोट कर लिया तो आपको थ्योरी अपने आप आ जाएगी, क्योंकि इसका जो फॉर्मूला होता है वो हमारा ये होता है बेटा कि जेड होता है उसका परमाणु क्रमांक, एक्स कोई तत्व हो गया और ए उसका हो गया क्या, परमाणु द्रव्यमान या अणुभार। अगर आप इसमें देखिए माइनस करें तो देखिए वैल्यू आप माइनस करें तो क्या आएगी देखिए वैल्यू आपकी। अगर एक अल्फा इससे निकलता है, एक अल्फा कण, तो ऑटोमेटिक क्या होता है, जेड माइनस टू हो जाता है और ए माइनस फोर हो जाता है। पर अगर एक बीटा कण निकलता है, वन बीटा कण निकलता है सपोज, तो आपका यहाँ से क्या होता है, जेड माइनस टू में एक जुड़ जाता है और ये वाई बन जाता है एलिमेंट, चूंकि एलिमेंट बदलेगा आपका यहाँ से, इसको वाई मान लीजिए तो इसको हम जेड मान लेंगे, तो यहाँ पे क्या बनता है ए माइनस फोर, यानी कोई फर्क नहीं पड़ता। क्लियर हुआ? अगर एक निकलता है अल्फा कण तो क्रमांक में दो की कमी होती है और भार में चार की। क्लियर हुआ? अगर एक बीटा कण निकलता है तो क्रमांक में एक की वृद्धि होती है और भार में कोई परिवर्तन नहीं होता है। क्लियर हुआ? ये कॉन्सेप्ट याद रखिएगा आप जो मैंने आपको बताया। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। छोटे सवाल है बस आपके, नॉर्मली क्वेश्चन है। देखिए इसके बाद आपको देखिए इसमें दिया है बेटा, अगले सवाल की हम लोग बात करें क्वेश्चन की, तो आपको दिया है इसमें, ध्यान दीजिएगा, अल्फा बीटा और गामा किरणों में किसकी भेदन क्षमता सबसे अधिक होती है? बहुत पूछा गया पेपर में, नोट कर लीजिएगा। किसकी अधिक होती है बेटा? सोचिए सोचिए, किसकी अधिक होती है? गामा किरणों की। क्यों अधिक होती है मालूम?
मालूम क्यों होती है बेटा अधिक? इसलिए अधिक होती है क्योंकि गामा किरण उदासीन होता है और जैसे वो प्रवेश करता है तुरंत वहां से निरस्त हो जाता है, क्योंकि उसको कोई भी विक्षेपित नहीं कर पाता, न वैद्युत क्षेत्र और न चुंबकीय क्षेत्र। तो गामा किरणों की वेदन क्षमता सबसे अधिक होती है और आयनिक क्षमता सबसे कम किसकी होती है? ठीक है, ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसकी वेदन क्षमता सबसे अधिक होती है? तो गामा किरणों की। और किसकी आयनिक क्षमता सबसे अधिक होती है? तो अल्फा कणों की। याद रहेगा कितनी, लगभग बीटा से सौ गुना और गामा दस हजार गुना हो गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए दिया है, ध्यान दीजिएगा, वैद्युत चुंबकीय तरंगों के आधार पर सबसे अधिक न्यूनतम तरंगदैर्ध्य किसकी होती है? तो गामा किरणों की। न्यूनतम तरंगदैर्ध्य किसकी होती है? गामा किरणों की। और अधिकतम तरंगदैर्ध्य किसकी होती है बेटा? रेडियो तरंगों की। याद रहेगा, सबसे कम गामा किरणों की, सबसे अधिक रेडियो तरंगों की। और आवृत्ति की बात कर दे तो इसका उल्टा हो जाता है, गामा किरणों आवृत्ति सबसे सबसे अधिक और रेडियो की सबसे कम। क्लियर हुआ बेटा यहाँ तक? आगे चले हम लोग क्वेश्चन में। देखिए आगे उसने क्वेश्चन पूछ दिया, निम्नलिखित चुंबकीय तरंगों में आवृत्ति सबसे अधिक किसकी होती है? गामा किरणों की। तरंगदैर्ध्य सबसे कम, आवृत्ति सबसे अधिक। क्लियर हुआ? ये कुछ क्वेश्चन ऐसे जो बहुत इंपॉर्टेंट थे आपके, मैं आपके लिए लेकर आया था। और एक इंपॉर्टेंट परिभाषा पूछी जाती है, एक क्यूरी किसे कहते हैं? क्यूरी किसका मात्रक है? रेडियो एक्टिवता का। ध्यान रखिएगा, क्यूरी किसका मात्रक है? रेडियो एक्टिवता का। और क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, देखिए, एक क्यूरी होता क्या है? किसी रेडियो पदार्थ से प्रति सेकंड विघटन 3.7 टेन टू पावर टेन, याद रहेगा 3.7 टेन टू पावर टेन विघटन प्रति सेकंड हो तो उसका मात्रक एक क्यूरी होता है। क्लियर हुआ? एक क्यूरी, एक क्यूरी का मान नोट रखिएगा, एक क्यूरी बराबर 3.7 टेन टू पावर टेन विघटन प्रति second. Is that clear? Any problem? Okay. अगर ये आपको डिस्क्रिप्शन और पढ़ना हो तो मुझे कमेंट मैसेज करिएगा। आपके जो मैं पढ़ा रहा हूँ BHU वाला ये टॉपिक 2020, ये देखिए लिखा है आपका, इसका पार्ट नंबर देखिए थ्री चल रहा है बेटा BHU 220 का। अगर आपको चाहिए हो तो मुझे आप कमेंट मैसेज करिएगा, मैं आपका इसका डिस्क्रिप्शन वीडियो और एक और बना दूंगा एग्जाम के पहले। उसका देखिए क्वेश्चन आपका देखिए यहाँ से दिया है बेटा, अगर आप ध्यान देंगे तो क्वेश्चन आपसे क्या भी रहा है, देखिए सवाल ये पूछा गया है बोर्ड एग्जामिनेशन में ट्वेल्थ स्टैंडर्ड बेटा। सवाल ये कह रहा है आपसे, चार अर्धायु कालों के पश्चात किसी रेडियो पदार्थ की सक्रियता प्रारंभिक सक्रियता के पदों में क्या होगी? आंसर आ रहा है are not by सोलह या एन not by सोलह। ये देखिए ये क्वेश्चन मैंने अभी लगाया एन not by सोलह। ये देखिए अगर एन नॉट दिया होता तो वैल्यू क्या आती? बाई सोलह अपॉन सिक्सटीन, पर एन नॉट का मान क्या दिया है? सौ, तो ये आंसर आ गया। क्लियर हुआ? तो देखिए ऐसे क्वेश्चन मैं इसलिए आपके लेकर आया था कि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे कि सवाल किस तरह एग्जाम में आते हैं। मैंने आपको बता दिया, मैंने आपसे कहा था व्यक्तिगत में बताऊंगा, पर चूंकि समय आज ज़्यादा हो रहा है, वीडियो आपका लंबा हो रहा है, तो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में इसी के टॉपिक का फर्स्ट पेपर के इंपॉर्टेंट टॉपिक मुझे मैसेज कमेंट करिए तो मैं आपको और बना दूंगा। बाकी सर्कुलर मोशन और रोटेशन मोशन दोनों का एक साथ में कॉम्बिनेशन लेकर आऊँगा अगली क्लास में आपके लिए, जो कि हमेशा लाता रहता हूँ। अगर आपको लगे कि नहीं सर हमारे लिए मेहनत कर रहे हैं तो आप मुझे कमेंट करिए, मैसेज करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और लाइक करिए। ओके, हम आपके ऐसे टेस्ट लाते रहेंगे और आपके एग्जाम के क्वेश्चन को बनाते रहेंगे, जो कि बहुत आसान क्वेश्चन हो जाते हैं। Okay, thank you, have a nice day.